नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं प्रियदर्शन। Bihar के पूर्व मुख्यमंत्री Jitan Ram Manjhi क्या चाहते हैं? क्योंकि Jitan Ram Manjhi Bihar की राजनीति में एक ऐसे नेता और एक ऐसे दल का प्रतिनिधित्व करते हैं जो काफी Bihar की राजनीति को प्रभावित करने के रूप में माने जाते हैं। दरअसल Jitan Ram Manjhi की अगर हम बात करें तो Jitan Ram Manjhi का हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा मौजूदा समय में Bihar की राजनीति को व्यापक स्तर पर प्रभावित करता है। उनके पास एक बड़ा वोट बैंक है। तो ऐसे में Jitan Ram Manjhi आगे आने वाले दिनों में क्या कर सकते हैं, तो इसका खुलासा खुद Jitan Ram Manjhi ने किया है। दरअसल Jitan Ram Manjhi को लेकर के हमेशा एक बात कही जाती है कि Jitan Ram Manjhi क्या नीतीश कुमार के हमेशा साथ में रहेंगे या फिर अगर जरूरत पड़ी तो वे नीतीश कुमार को छोड़कर किसी अन्य के साथ भी जा सकते हैं। तो इस पर अब Jitan Ram Manjhi ने खुद ही बड़ा खुलासा करते हुए कहा है कि Jitan Ram Manjhi वहीं रहेंगे जहां नीतीश कुमार रहेंगे, यानी कि नीतीश कुमार के साथ कदम से कदम मिलाकर चलने के लिए Jitan Ram Manjhi तैयार हैं और उनके पर कोई भी अगर अन्य दल अपना डोरा डालता है तो उसके लिए Jitan Ram Manjhi कतई उस दिशा में नहीं जाएंगे, बल्कि वे तो हमेशा ही नीतीश कुमार के साथ ही चलने के लिए तैयार हैं। और यह खुद बातें Jitan Ram Manjhi ने कही हैं। Jitan Ram Manjhi ने हाल ही में मीडिया से बात करते हुए इस बात को कहा है कि वे वहीं रहेंगे जहां नीतीश कुमार रहेंगे। उनको बिल्कुल पसंद नहीं है कि नीतीश कुमार से अलग रह करके वे करें। दरअसल नीतीश कुमार ने ही Jitan Ram Manjhi को मुख्यमंत्री बनाया था। वे जनता दल यूनाइटेड के नेता के रूप में ही नीतीश कुमार के पार्टी के जनता दल यूनाइटेड के नेता के रूप में बने थे। दरअसल Jitan Ram Manjhi को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने ही मुख्यमंत्री बनाया था। ये वर्ष 2014 की बात थी जब नीतीश कुमार एक जब जदयू के भीतर अंतर्कलह देखा गया तो उसके बाद उन्होंने Jitan Ram Manjhi को वहां मुख्यमंत्री पद से हटा करके और खुद मुख्यमंत्री बन गए थे। लेकिन उसके पहले उन्होंने ही Jitan Ram Manjhi को Bihar के मुख्यमंत्री पद की गद्दी दी थी। लेकिन बाद में जब Jitan Ram Manjhi को मुख्यमंत्री पद से हटा दिया गया तो उसके बाद ऐसे देखने को मिला कि Jitan Ram Manjhi नीतीश कुमार से नाराज हुए और उन्होंने अपनी अलग पार्टी हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा बना ली। लेकिन अब Jitan Ram Manjhi ने कहा है कि उनका कदम हमेशा उसी दिशा में जाएगा जिधर नीतीश कुमार रहेंगे, यानी कि नीतीश कुमार जहां रहेंगे वहीं Jitan Ram Manjhi रहेंगे। इतना ही नहीं, Jitan Ram Manjhi को लेकर के एक बात यह भी कही जा रही है कि अगर उन्हें राज्यपाल का ऑफर दिया जाता है तो क्या वे नीतीश कुमार का साथ छोड़कर और राज्यपाल बनने के लिए एनडीए में जा सकते हैं।
तो इस पर भी Jitan Ram Manjhi ने साफ किया है कि नहीं, मैं गवर्नर बनना पसंद नहीं करता हूं। Jitan Ram Manjhi ने कहा है कि गवर्नर का पोस्ट यानी कि राज्यपाल का पोस्ट तो कोल्ड स्टोरेज वाला पोस्ट है। इस पोस्ट पर पहुंचने के बाद आदमी सार्वजनिक जीवन में कोई बही बहुत अहम तरीके से सक्रिय नहीं रह जाता है और उसकी कोई राजनीतिक जो विचारधारा होती है वह आम जनों के लिए नहीं रह जाती है, बल्कि यह एक कोल्ड स्टोरेज वाला पद है। तो ऐसे में Jitan Ram Manjhi चाहते हैं कि वे अभी मौजूदा राजनीति में सक्रिय रहें, न कि गवर्नर बने। और उन्होंने साफ तौर पर कहा है कि मैं किसी, अगर मुझे गवर्नर पद का कोई ऑफर भी देता है, यानी कि केंद्र की जो भाजपा सरकार है, नरेंद्र मोदी की सरकार है, अगर वह सरकार Jitan Ram Manjhi को गवर्नर पद का ऑफर भी देती है तो उसके लिए भी Jitan Ram Manjhi तैयार नहीं होंगे और वे केवल और केवल वहीं रहना पसंद करेंगे जहां नीतीश कुमार रहेंगे। तो ऐसे में Bihar की राजनीति में जहां उथल-पुथल का माहौल देखा जा रहा है, कई नेता हैं जदयू में जो लगातार नीतीश कुमार के खिलाफ ही निशाना साधे हुए हैं। दूसरी ओर भारतीय जनता पार्टी है जो लगातार नीतीश सरकार को निशाने पे लिए हुए है और जोड़ तोड़ की राजनीति को देखते हुए कई प्रकार की कयासबाजियां भी Bihar में लगाई जा रही हैं और इन सब में Jitan Ram Manjhi पर भी डोरा डालने की बातें हो रही हैं। तो अब Jitan Ram Manjhi ने खुद ही स्पष्ट कर दिया है कि वे कहीं भी नहीं जा रहे हैं, बल्कि वे तो नीतीश कुमार के साथ ही रहेंगे और यहाँ तक कि अगर उन्हें राज्यपाल बनने का भी मौका दिया जाता है तब भी वे उस पद को स्वीकार नहीं करेंगे, बल्कि वे Bihar में जो सात दलों वाली सरकार है उसी सरकार में बने रहेंगे। और अगर नीतीश कुमार कहीं जाते हैं तो उस स्थिति में वे नीतीश कुमार के ही साथ रहेंगे, न कि वे किसी अन्य के साथ जाएंगे। तो ऐसे में Jitan Ram Manjhi का यह ताजा बयान एक प्रकार से देखा जाए तो नीतीश सरकार को पद से हटाने की मंशा पाले जो जो राजनीतिक दल हैं उनके मंसूबों पर एक बड़ा झटका है कि Jitan Ram Manjhi ने साफ कर दिया है कि उनका एकमात्र मकसद है कि वे नीतीश कुमार को मजबूत करें और उनके ही साथ रहें, न कि किसी अन्य दल के साथ में जाएं। तो Bihar में अगर जोड़-तोड़ की राजनीति आगे आने वाले दिनों में देखने को मिलती है तो इतना तय है कि Jitan Ram Manjhi फिलहाल अपना झुकाव तो नीतीश कुमार की तरफ ही रखेंगे और अगर उन्हें राज्यपाल का भी ऑफर दिया जाता है तो वहां भी वह राज्यपाल पद को पाने के लिए किसी प्रकार की कोई जो ऑफर है उस ऑफर को स्वीकारते नहीं दिख सकते हैं। लेकिन देखना होगा कि क्या Jitan Ram Manjhi जो आज बातें कर रहे हैं वही बातें आने वाले समय में भी उनके साथ बनी रहेंगी। क्या होगा हम तमाम अपडेट्स बताएंगे। आप हमारे साथ बने रहे News4Nation पे।